खैर सर, मैं संवेदनाएं प्रकट करता हूं। मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस को स्पॉइल करने के लिए भारतीय जनता पार्टी को मेहनत नहीं करनी चाहिए।
बिल्कुल, ऑलरेडी है।
ये आत्मनिर्भर लोग हैं, इनको पता है जैसे ही थोड़ा सा बड़े दिनों बाद ऐसे पड़ा हुआ पंजा, ऐसे थोड़ी उंगलियां हिली तो इन्होंने खुद ही लोड डाल दिया। अब सुनो, मजे सुनना, यात्रा और इलेक्शन दोनों। कितनी मुश्किल से वायर मिला है, current ही नहीं था।
वायर।
कितनी मुश्किल से वायर मिला है, ये पंजा हिला है, ज्यादा ना इस पे लोड डालना, जिसके थ्रू ये कनेक्शन मिला है, जिसके थ्रू ये कनेक्शन मिला है, ये चेहरा खिला है, वो खंबा ही ना खोद डालना।
हाँ
क्या क्या गलती कर सकती है इस नाजुक माहौल में कांग्रेस। अपने हाथों अपना डेवलपमेंट फूंक मत लेना तुम, शादी से पहले ही एंगेजमेंट फूंक मत लेना तुम, निक्कर के चक्कर में अपनी पैंट फूंक मत लेना तुम,
बढ़िया चिराग भाई,
निक्कर के चक्कर में अपनी पैंट फूंक मत लेना तुम, आतिशबाजी से खुद अपना टेंट फूंक मत लेना तुम,
भाई गजब गजब भाई, सलाह सही है।
आतिशबाजी से खुद अपना टेंट फूंक मत लेना तुम, जैसे तैसे तो तंबू तना है, जैसे तैसे तो तंबू तना है, ये टेम्पो बना है, इसकी दिशा न मोड़ डालना, बड़ी मुश्किल से वायर मिला है।
बहुत अच्छे।
कांग्रेस अध्यक्ष के पद को लेने देते थोड़ा दम, 15 दिन बाद हो जाता चुनाव, ऐसी क्या आफत आ रही थी, और चुनाव होते ही कौन से महान हो जाएंगे। कांग्रेस अध्यक्ष के पद को लेने देते थोड़ा दम, एक तरफ पद की जय जय है, एक तरफ पैदल का दम, एक हाथ में लड्डू है और एक हाथ में सुतली बम।
वाह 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 वाह
और अगली पंक्ति पर उपाध्याय जी अगर हंसी आ जाए तो रोकना मत उसे। एक हाथ में लड्डू है और एक हाथ में सुतली बम, लड्डू में मत आग लगाना, खा मत जाना सुतली बम।
भाई गजब भाई वाह,
लड्डू में मत आग लगाना, खा मत जाना सुतली बम। इस समय में इलेक्शन करा के, इस समय में इलेक्शन करा के, खुद अपनों को लड़ा के, अपना ही सिर मत फोड़ डालना, बड़ी मुश्किल से वायर मिला। और अंतिम सुनो, चुनाव से क्या नुकसान होगा कांग्रेस को?
बहुत बढ़िया चिराग भाई।
जब चुनाव होगा तो कोई कुछ बयान दे सकता है, चुनाव तो लड़ा ही जाता है। जब चुनाव होगा तो कोई कुछ बयान दे सकता है, प्रतिद्वंदी की कमजोरी पर खूब ज्ञान दे सकता है, कौन बताए कौन कैमरा कहाँ ध्यान दे सकता है।
कौन बताए कौन कैमरा कहाँ ध्यान दे सकता है, और खुशियों के चेहरे पर आंसू के निशान दे सकता है, खुशियों के चेहरे पर आंसू के निशान दे सकता है। भारत जोड़ो का नारा लगाकर, भारत जोड़ो का नारा लगाकर, ये पंजा लड़ाकर तुम खुद को ही मत तोड़ डालना, बड़ी मुश्किल से वायर मिला।
हाँ जी।
अच्छा, राहुल जी आगे आगे चल रहे हैं, आप पीछे पीछे चल रहे हैं। वो कह रहे हैं मैं आपका लीडर नहीं हूँ, आप कह रहे हो आप ही हमारे लीडर हो। वो कह रहे हैं आप अपना लीडर चुन लो, और आप पीछे पीछे चले जा रहे हैं। हो क्या रहा है वो ये पूछ रहे हैं।
राहुल जी पूरे देश के लिए चल रहे हैं, पैदल पथ पर चल रहे हैं। देश को कश्मीर से कन्याकुमारी तक जोड़ने का जो एक कार्यक्रम है उस कार्यक्रम को लेकर चल रहे हैं।
पर चल नहीं रहे हैं,
हमारे जैसे लोग भी इस देश में नफरत और द्वेष को मिटाने के लिए उनके पीछे पीछे चल रहे हैं।
नहीं तो इसी टाइम अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ा रहे हो आप।
अब मैं बोलना चाहता हूं कि भाई आप क्यों हो रहे हैं कांग्रेस के अध्यक्ष पद से के चुनाव से इतना परेशान? क्या कभी पूछा है? भाजपा वालों ने भी कभी किया था चुनाव का ऐलान?
इसी में लगे रहना, 2-4 सीट आ रही है वो भी जाएंगी।
कभी किया था? दूसरी बात, <laughs> चाहे ममता हो केजरीवाल हो, क्या इन्होंने कभी पर्चा भरा था? कभी अध्यक्ष पद का पर्चा?
भाई अध्यक्ष पद का पर्चा भरा था आपने,
देखिए, अध्यक्ष पद का पर्चा तो राहुल जी बता पाएंगे, कांग्रेस बता पाएगी वो कैसे पर्चा भरते हैं। मुझे तो लगता है हमारे यहाँ तो राष्ट्र संयोजक अरविंद केजरीवाल जी हैं, और जो पीएससी की बैठक होती है, जो भी एनसी की बैठक होती है, उसमें तय होता है, जो भी तय होता है।
आपके यहाँ कैसे बनता है अध्यक्ष?